Hello guys, as soon as I become a quasi-sage, I was summoned by the Empress. Episode 14 में आप सभी का welcome. आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करिएगा। और हाँ दोस्तों, जो मेरा न्यू बैकअप चैनल है उस पर भी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत जल्द आपको एक्शन फाइट थ्रिलर टाइप की मांगा उस पर मिलेंगी। और इस वाले चैनल पे रोमांटिक एंड अडल्ट मांगा को एक्सप्लेन करेंगे। और इसी के साथ अब चलते हैं आगे। एपिसोड के स्टार्टिंग में हमको दिखाया जाता है जब अपने हीरो की बात वहाँ के गार्ड सुनते हैं कि राजा पिंगयांग के ऊपर अटैक करने के लिए कोई आया है, तभी वो वहाँ पर सेकंड डिसाइपल को पकड़ने के लिए भागते हैं। लेकिन तभी उतने में सेकंड डिसाइपल थोड़ा अपने आप को संभालते हुए वहाँ से भागने की कोशिश कर रहा होता है। और तभी वहाँ पर अपना हीरो खड़े होके गार्ड को बताता है, हाँ ये सच बात है कि झांग बेली ने स्टूडेंट झांग वाई को किडनैप किया और पैलेस में छिप गया, और यहाँ तक कि उसने कुछ बुरा करने की कोशिश करते हुए नंगे होकर प्रिंसेस के आंगन में चलने का साहस भी किया। सौभाग्य से इसे कमांडर ने उससे पहले ही पकड़ लिया। फिर राजा पिनियान की तरफ देखते हुए हंस के कहता है, हर कोई बहुत होशियार है, शायद राजा पिनियान को पता है कि इस प्रॉब्लम को दुनिया के बाहर कैसे फैलाना है। उसकी ये बात सुनने के बाद में राजा पिंगयान बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाते हैं कि ये कितना शातिर है, और वहाँ पर वो कुछ भी नहीं बोल पा रहे होते, बिल्कुल शांत हो जाते हैं, क्योंकि अपने हीरो के आगे बोलना बिल्कुल बेकार होता है। फिर हमारा सीन शिफ्ट होके अगले दिन में पैलेस के गेट को दिखाते हैं, जहाँ पर बहुत ढेर सारे लोग खड़े होके कुछ देखने के बाद में बहुत ज्यादा बातें कर रहे होते हैं। और वहाँ पे पैलेस के गेट के ऊपर एक बैनर लगा होता है जिसके ऊपर लिखा होता है, सिटी के लोगों के लिए एक चेतावनी के रूप में मौत की सजा सुनाई जाएगी, क्योंकि उस लड़के के अपराध माफ नहीं किए जा सकते। गद्दार झांग बेली ने प्रिंसेस पर हमला करने के लिए उनको मारने का प्लान बनाया और उसे कमांडर लिन के द्वारा प्रिंसेस के यार्ड में पकड़ लिया गया। तभी वहाँ पे ये बात पढ़ने के बाद में एक आदमी कहता है, ये आदमी तो बहुत बहादुर है, हमें उसे बाद में देखना होगा। फिर गंजा कहता है, वैसे कमांडर लिन के कौन है, मैंने इसके बारे में पहली बार सुना है। तभी वहाँ से कुछ लोग गुजर के जा रहे होते हैं जो कि उस बैनर को देखने के बाद में शॉक्ड हो जाते हैं। और वहाँ पर उस बैनर को पढ़ने के बाद में एक आदमी कहता है, झांग बेली क्या वो स्टेट मास्टर का डिसाइपल नहीं है? उसकी बात सुनने के बाद में बूढ़ा आदमी उससे कहता है, आखिरकार एम्परर के सामने ये आ गया और स्टेट मास्टर की अभी भी सिचुएशन खराब है, हमारे लिए बेहतर होगा कि हम कुछ समय के लिए रुकें और देखें, क्योंकि हमें जल्दबाजी में फैसला नहीं लेना चाहिए। फिर हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है और हमको एम्परर के हॉल को दिखाया जाता है, जहाँ पर बहुत ढेर सारे लोग आए होते हैं। फिर एम्परर लियो वेई वहाँ पर राजा से कहती है, राजा पिंगयान, मैंने सुना है कि एक हत्यारा जो कल आपके महल में दाखिल हो गया था, क्या इससे प्रिंसेस डर गई थी? एम्परर की ये बात सुनने के बाद में राजा पिंगयान को दिखाया जाता है, वो उनके सामने ग्रीट करते हुए कहते हैं, मैजेस्टी का इस चीज पर ध्यान देने के लिए धन्यवाद और कमांडर लिन के, के स्किल के लिए भी धन्यवाद। उन्होंने खुद गद्दार को पकड़ने की अनुमति दी और मेरी छोटी सी बेटी अब ठीक है।
लेकिन ये बहुत दुखद था कि जियान तियानी जो ठीक होने वाला था डर गया और दुर्भाग्य से फिर से वो कोमा में चला गया। पिनियांग के राजा की ये बात सुनने के बाद में तभी वहाँ बगल में एक आदमी गुस्साते हुए आगे आ जाता है और एम्परर के आगे आकर ग्रीट करते हुए उनसे कहता है, मेरा बेटा गंभीर रूप से घायल हो गया था और जाग नहीं रहा था और यहाँ तक कि एम्पायर के डॉक्टर ने कहा है कि अगर किसी स्पेशल तरीके से इसको नहीं उठाया जाता तो मुझे डर है कि वो अपनी इस जिंदगी में कभी नहीं जाग पाएगा। और इनका नाम जियांग ताइफू होता है। और ये कहने के साथ में वो वहाँ पे घुटने के बल बैठ जाता है और एम्परर से विनती करते हुए कहता है, योर मैजेस्टी प्लीज उसको माफ भी कर दीजिए। उस ओल्ड मैन की ये बात सुनने के बाद में एम्परर वहाँ पे गुस्साते हुए कहती है, अगर मुझे ठीक से याद है तो झोंग बेले स्टेट मास्टर का डिसाइपल था। एम्परर की ये बात सुनने के बाद में वहाँ पर स्टेट मास्टर भी आ जाते हैं और वहाँ पर एम्परर से कहते हैं, उस डिसाइपल को पढ़ाना बहुत कठिन था और मैंने उसे दरवाजे से बाहर निकाल दिया था। मैंने कभी नहीं सोचा था कि वो आज इस तरह से हत्या करने की कोशिश करेगा। और फिर एम्परर से विनती करते हुए कहता है, मुझे आशा है कि मैजेस्टी इस तरह के बदतमीज लड़के को सत्य के मार्ग को दिखाने के लिए कठोर दंड देंगे। स्टेट मास्टर की ये बात सुनने के बाद में हमको लुओ वेई को दिखाते, वहाँ पे वो चिल्ला के उनको शांत करते हुए कहती है, ये तो सच में बहुत अच्छा है, लेकिन क्या वो डिसाइपल स्टेट मास्टर के देखरेख में नहीं था? इस गलती से बचना बहुत मुश्किल है और साथ ही आपकी एक साल की पेमेंट रोक दी जाएगी। यहाँ पर जितने लोग भी आए हैं इस चीज को एक चेतावनी की तरह लें कि आगे कभी ऐसा नहीं होना चाहिए। एम्परर की ये बात सुनने के बाद में जो स्टेट मास्टर होता है वहाँ पे बहुत ज्यादा गुस्साने लगता है और तभी कहता है, ओह अब मैं क्या करूं। जब स्टेट मास्टर वहाँ पे गुस्सा ही रहा था तभी एम्परर वहाँ पे कहती हैं, और जहाँ तक कमांडर लिनके का सवाल है, क्योंकि उसने अपना काम अच्छे से किया है इसलिए उसको रिवॉर्ड लेने के लिए पैलेस में बुलाया जाएगा। और ये बात को कहने के साथ में एम्परर वहाँ पे अपने मन में सोचती हैं, मैंने तो ये कभी नहीं सोचा था कि लिनके इतना अच्छा काम करेगा और मुझे इस काम के लिए उसे कैसे कहना चाहिए। नहीं नहीं, यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं। और ये कहते हुए वो वहाँ पे ब्लश कर रही होती है। फिर हमें दिखाया जाता है वहाँ पे जो एम्परर होती है वो वहाँ पे इतना ज्यादा ख्यालों में डूब गई होती है कि सामने वाला क्या बोल रहा है उनको कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा होता है। और तभी वहाँ पे उनका सलाहकार आके उनके कान में कहता है, माई एम्परर, कमांडर लिन यहाँ नहीं है। जब लुओ वेई अपने सलाहकार की ये बात सुनती तभी बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाती है और अपने मन में सोचती है, वो हरामखोर ठरकी कमीना इंसान, अब देखना मैं तुम्हारा कैसा ख्याल रखूंगी, बस तुम मेरे सामने आ जाओ एक बार लिंके। और एम्प्रेस के ये कहते हुए वहां से सीन शिफ्ट हो जाता है और हमको पिंगयान पैलेस को दिखाया जाता है। और वहां पर प्रिंसेस पियांग के रूम में जहां पर उसका मंगेतर पड़ा होता है दोस्तों, वहीं पर अपना ठरकी हीरो कहता है, प्रिंसेस एक सेकंड के लिए रुको, देखो जियान के पास कोई इसका दोस्त है। और तभी वहां पे हमको दो हीरो को दिखाया जाता है जो एक साथ चिपके होते हैं, मतलब उसको गिफ्ट किया होता है किसी ने। तभी वहां पे प्रिंसेस पियांग कहती है, मास्टर लिन आप मुझसे मिलने आए और साथ में ही आप गिफ्ट लेकर आए, लेकिन आपका इससे मतलब क्या है?
और दोस्तों प्रिंसेस पियांग की ये कहने के साथ में ही हमको वो सीन दिखाया जाता है जिस चीज के लिए आप लोग बेताबी से वेट करते हैं। वहाँ पे प्रिंसेस पियांग आराम से अपने हीरो के साथ में बेड के ऊपर लेटी होती हैं और साथ में ही उसकी बॉडी के हॉटनेस को छू के मजे करते हुए कहती हैं, अरे जरा रुकिए, मुझे समझ में आ रहा है आपके कहने का मतलब क्या है। उसकी ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे उससे स्माइल करते हुए कहता है, राजा पिंगयान अभी अदालत में है और जियान त्यानी गहरी नींद में सो रहा है, तो इस चीज के कारण हम बाजा बजाने वाली चीजों से, जो कि देखने में बहुत सुंदर चीजें हैं, उनसे शुरुआत क्यों नहीं करते। अपने हीरो की ये बात सुनने के बाद में प्रिंसेस पियांग को दिखाते हैं, वो वहाँ पे ब्लश करते हुए कहती हैं, अच्छा तो आप अपने इंस्ट्रूमेंट की बात कर रहे हैं और मुझे लगता है कि आप मेरे इंस्ट्रूमेंट को टोन करना जानते हैं, तो ठीक है प्लीज इसे ध्यान से देखना और अगर मैं अच्छा करती हूँ तो मेरी तारीफ जरूर करना। और दोस्तों मैं इस जगह को डिटेल से कुछ नहीं बताऊंगा, समझदार इंसान खुद समझ जाएंगे। फिर हमें कुछ समय बाद का सीन दिखाया जाता है, जो तोता और मैना होते हैं, दोनों के दोनों वहाँ पर एक दूसरे के इंस्ट्रूमेंट को लेके ट्यून करना शुरू कर देते हैं और वहाँ पर खूब जोर जोर से म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट की आवाज आ रही होती है। फिर हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है और हमको एक घंटे बाद का सीन दिखाया जाता है। वहाँ पर अपने हीरो का मोटा डिसाइपल भाग के आता है और गेट को खोल के घबराते हुए चिल्ला के कहता है, बॉस बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है। जब वो ये बात को कह रहा था तभी दिखाते हमको जो अपना ठरकी लौंडा होता है जियान तियानी को वो जो फ्रूट लाया होता है वो उसको जबरदस्ती खिला रहा होता है मुंह में, वो उसको जबरदस्ती खिला रहा होता है और पट्टी भी नहीं हटाता है, बस धक्का देता चला जाता है, जिस चीज के कारण जियान तियानी को बहुत दिक्कत हो रही होती है। फिर उस मोटू की ये बात सुनने के बाद वो कुछ भी रिएक्शन नहीं देता है और तभी जियान तियानी की प्यार से सेवा करते हुए कहता है, अरे तुम तो मेरे बहुत अच्छे भाई हो, मुंह खोलो और थोड़ा सा और खा लो। और दूसरे साइड में दोस्तों हमको जियान तियानी को दिखाया जाता है जिसकी हालत बुरी हो चुकी होती है। फिर जब मोटू देखता है कि बॉस उसकी बात नहीं सुन रहा है तभी वो फिर कहता है, किसी ने झोंग बेली को बचाने के लिए अदालत में हमला किया है और अधिकारियों और सैनिकों के साथ में लड़ाई की। जब अपना हीरो ये बात सुनता है तभी उसकी वहाँ पे हट जाती है और तभी वो गुस्से में चिल्ला के कहता है, क्या प्रिंसेस ने अभी अभी अपने पति को खोया है और मैं यहाँ पर अपना प्रेम दिखाने के लिए आया हूँ, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी कि प्रॉब्लम पैदा करने वाला कोई और है। और ये कहने के साथ में वो वहाँ पे गुस्से में बाहर की तरफ जाते हुए चिल्ला के कहता है, तो ठीक है मुझे देखने दो कि वहाँ पर गड़बड़ करने की हिम्मत कौन करता है। और उसको ऐसे जाते हुए देख के जो मोटा डिसाइपल होता है वो शॉक्ड हो जाता है। फिर वो पलट के जियान तियानी की तरफ देख के शॉक्ड होते हुए कहता है, क्या जियान तियानी अभी जिंदा नहीं है? और जियान तियानी अपने हाथ को ऊपर उठा के चिल्ला रहा होता है, प्लीज मेरी मदद करो, मेरे मुंह से फल को निकालो। फिर हमारा सीन शिफ्ट होके जेल का दिखाया जाता है जहाँ पर झांग बेली को रखा जाता है। वहाँ पे एकदम से बहुत जोर का धमाका होता है और उस धमाके के कारण हमें दिखाया जाता है वहाँ पे जितने भी सैनिक होते हैं आसपास वो सारे के सारे घायल हो जाते हैं और वहाँ पर बुरी तरह से हवा में उड़ते हुए पीछे जाके गिर रहे होते हैं। फिर हमको पता चलता है वो जो धमाका किया होता है किसी नकाबपोश आदमी ने किया होता है जो कि झांग बेलो को अपने कंधे पे लाद के उस जेल से भागते हुए चिल्ला के कहता है, एम्पायर पैलेस के कुत्तों यहाँ से चले जाओ। और इस बात को कहने के साथ में वहाँ से हंस के जाते हुए उनकी मौज लेते हुए कहता है <laughs> यहाँ पर जो भी लोग हैं मुर्गियों और कुत्तों की तरह हैं, जो एक ग्रुप में अभी भी इस अंकल को पकड़ना चाहती है, मैं जाने वाला हूँ। उसने जैसे ये बात बोली होती तभी बगल में कुछ देखने के बाद में वो बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाता है और हमको पता चलता है उस आदमी के ऊपर एक वेपन से अटैक कर दिया होता है और वो वेपन सीधे उस मास्क वाले बंदे की तरफ बढ़ रहा होता है, जिस चीज को देखकर वो शॉक्ड हो जाता है। वो नाइफ जैसे उसके पास आने वाला होता है तभी अचानक से वो जो मास्क वाला आदमी होता है वो वहाँ पे मुड़ जाता है और उस अटैक को डॉज करके अपने आप को बचा लेता है। हेलो गाइस, आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करिएगा और बैकअप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.
Right now. You look into my eyes and I felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for.